अगला है क्लोव हिच बानने के लिए एक वस्तू का इस्तेमाल करेंगे आप लोगों को पहले भी बताया जा चुका है कि हिच और नॉट में क्या डिफ्रेंस है हिच किसी वस्तू पे बनता है, किसी ऑब्जेक्ट पे बनता है, तो हम उसके लिए एक लकड़ी का इस्तेमाल कर रहे हैं, क्लोव हिच बनाने के लिए रस्षी के एक सीरे को लकड़ी में ऐसा एक राउंड गुमा लेंगे, नौर्मल सा, एक राउंड गुमाने के बाद ये इ कहते हैं मवेशियों को बानने के लिए क्लोविज बहुत उपयोगी है हमारे स्काउटिंग में हर एक लेशिंग बानने के लिए क्लोविज का इस्तेमाल किया जाता है जो आपको आगे की क्लास्में बताया जिच